दोस्तो आज का वीडियो बहुत important होने वाला है क्योंकि आज हम बात करने वाले term insurance क्यों reject हो जाता है ऐसे 14 reasons के बारे में मैं आपसे बात करूँगा तो वीडियो के last तक बने रही है ये छोटी छोटी गलतिया मत कीजिएगा आज आपकी सामने मैं एक एक चीज़ को clear कर दूगा 14 ऐसे points से जिनको follow करेंगे तो आपका term insurance कभी reject नहीं होगा रमेश एक विर्ति जिसने अपने 25 साल की उमर में ही term insurance ले लिया था तो उनकी family वाले documents लेके insurance company जाते हैं और कहते हैं कि भाई सब हमारा एक claim है इसको आपने pass करना है तो जब inquiry होती है तो पता चलता है कि वो insurance claim reject हो गया बिल्कुल reject हो गया दोस्तों तो दोस्तों ऐसा आपके साथ ना हो ऐसी स्थिती में आपको क्या करना चाहिए आज की वीडियो उसी के उपर है दोस्तों 14 points को बड़े serious ही समझिएगा हम बात करने वाले है reasons के बारे में जिनकी वज़ा से term insurance reject हो जाता है सोच के देखे कि व्यक्ती ने 25 साल की उमर में एक करोड का term insurance ले लिया है सोचा कि मेरे जाने के बाद मेरे परिवार को कम से कम एक करोड रुपे मिलेंगे जिसकी वज़ा से 10-20 साल उनके lifestyle में कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए बगर क्या होता है insurance reject हो जाता है तो जो पैसे मिलने वाले होते हैं जो उस बंदे ने planning की होती है वो सारी बेकार हो जाती है दोस्तो और उस समय वो policy holder वहाँ पर नहीं होता है ताकि वो argue कर से कमपनी के साथ में कि भई आपने ये गलत किया है कौन से point की वज़ा से मेरा time insurance fail हो गया तो दोस्तो बिना देरी क्यों है video के सबसे पहले reason के बारे में बात करते हैं दोस्तो सबसे पहला reason तो ये है कि जब insurance advisor आपसे पूसता है कि भई आपको कोई health challenge तो नहीं है या फिर आपके परिवार में किसी को health challenge तो नहीं था या आपके blood relation में किसी कोई health challenge तो नहीं था उस समय आपको जो actual picture है वो ही बतानी है अगर आपके दादा पिता जी पर दादा को कोई प्रॉब्लम थी अगर आपको पता है तो जरूर बतानी है आपके blood relation में किसी के साथ कोई health challenge है तो जरूर बताना है आपको कोई health challenge है तो वो जरूर बताना है और उस time पे पता चलता है कि इनको ये विमारी पहले से थी तो दोस्तो आपका term insurance 100% reject हो जाएगा कोई दोराई नहीं है rejection में क्योंकि company को तो बहाना चाहिए reject करने का और आपने उनको ये बहाना दे दिया है तो दोस्तो किसी भी तरीकी की अगर कोई health challenge है तो बताना है उससे क्या होगा उससे सिर्फ इतना ही होगा कि आपका जो premium है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा बट company को ये पता है कि इनको ये problem है इसी problem के साथ साथ वो आपका premium बढ़ाने के बाद में आपको policy issue कर देगी अब आपने उससे कुछ नहीं चुपाया है तो दोस्तो इस चीज़ को सबसे पहले reason को mark कर लीजे कि कोई भी health condition आपकी है तो वो clear करके बतानी है कुछ चुपाना नहीं है दोस्तो reason number two के बारे में बात करते हैं दूसरा ऐसा reason क्या है जिसकी वज़स से term insurance reject हो जाता है चलिए दोस्तो reason number two के बारे में भी जानते हैं इसको ध्यांसिस समझेगा कई बार लोग लापरवाई में या फिर over smartness की वज़स से अपना term insurance करा तो लेते हैं लेकिन अपने परिवार को नहीं बताते हैं परिवार को ना बताने के उनके अपने reasons हो सकते हैं लेकिन दोस्तो ये गलती मत कीजिएगा रमेश एक व्यक्ती जिसने अपना term insurance plan ले रखा था और उनके चले जाने के बाद में उनके परिवार वाले यही बोलते रहें कि यार काश इनोंने term insurance plan लिया होता ताकि अपनी पतनी और अपने बच्चों को कुछ पैसों का सहारा या फिर lifestyle तो देखे जाता अपने चले जाने के बाद में तो रमेश ने term insurance plan लिया था बड़ उसके बारे में किसी को बताया नहीं था अपने परिवार वालों को या अपने दोस्तों को यह जरूर बताना है कि भई मैंने term insurance plan ले रखा है और उसके documentation यहाँ पर है दोस्तों जो भी payment आप करोगे जो भी receipt आपको मिलेगी उसकी file बना लीजिए file बनाने के बाद में हर बार का renewal premium का जो receipt है वो उस file में लगा दीजिए उस से related कोई भी documents है वहाँ पर लगा दीजिए क्या-क्या documents की ज़रूरत पड़ती है जब हम claim करते हैं तो वो documents भी वहाँ पर लगा दीजिए मुश्किल समय होता है अपनी और चीजियों से अपने दर से बाहर ही नहीं निकल पाता है मगर ये भी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर इंसान ने अपनी परिवार के लिए term insurance ले रखा है तो आर्थिक मदद बहुत बड़ी चीज होती है उस समय पे वो मिलती है तो दोस्तो reason number two में हमने यही बात करी है कि अगर आपने term insurance plan ले रखा है या कोई भी life insurance plan ले रखा है तो अपने family को जरूर बताएं उसके बारे में तीसरे number पे आता है हमारा reason जिसकी वज़ा से insurance plan reject हो जाता है वो है pay your premium on time आपने term insurance plan ले लिया है और आपने उसमें जो भी mode choose किया है अगर one time वाला किया तो एक ये बारे में payment करके आप निश्चन्द हो जाते हैं अगर आपने yearly या monthly mode choose किया है या quarterly mode choose किया है तो उसमें आपको ध्यान देना है कि आपका जो grace period है grace period से पहले पहले आप अपना premium जमा कर दें आप इसको ऐसे भी समख सकते हैं कि आपको अपना last जो grace period होता है grace period तो आने ही मत दो उससे पहले ही इसको भर दो दोस्तों कि ये जो है term insurance है इसमें आर्थिक मदद मिलती है policy holder के चले जाने के बाद उनके परिवार को तो दोस्तों आपको इसको बड़े ध्यान से maintain करना इसका schedule बना लो plan कर लो इसको कि भई इस तारीक को भरना ही भरना इतने पैसे तो होने ही चाहिए मेरे पास ठीक है दोस्तों ये हो गया reason number 3 reason number 4 के बारे में बात करते हैं चौथा reason term insurance injection का ये होता है कि आपने अपना proposal form खुद नहीं भरवाया या अपने सामने नहीं भराई या खुद नहीं भरा क्योंकि जब कोई insurance agent आपका form पर sign करा लेते हैं तो उसके बाद आपकी जो details है कई बार आप उनको नहीं दे पाते हो या आप उनको ठीक से नहीं बता पाते हो या वो अपने ही अनुमान के हिसाब से form को भरने लगते हैं ऐसी इस तीजी में claim rejection ratio बढ़ जाता है reason यहीं कि जो आपकी actual information थी वो उनको पता नहीं आपने अपने सामने भरवाई नहीं आपने बताया नहीं तो उन्होंने अपने हिसाब से जो standard तरीका होता है उसके हिसाब से भर दिया है यह एक reason हो सकता है आपका claim reject होने का तो इस चीजी का भी ध्यान रखना है अपने सामने भरवा लीजे बहले पूरा टायम लगाई है लेकिन अपने सामने भरवा लीजे या फिर खूद भरिये कई बार हम अपना form भढ़िया तरीके से भर देते हैं सब कुछ अच्छे तरीके से भर देते हैं हमने सारी वीडियोज देखिए कि मैं अच्छे से प्रोवजल फॉर्म भरना है लेकिन जब हम नॉमनी की detail भरते हैं तो कई बार धंक से नहीं भरते हैं अपना address गलत कर देते हैं अपने नॉमनी का नाम गलत कर देते हैं जिसकी वज़ा से हमारा claim नहीं मिल पाता है सामली को तो दोस्तों ये चीज आप बड़ी ही ध्यान से अपडेट करा लीजिगा जो भी नॉमनी नहीं कराया तो अब करा लीजिए पॉलिसी नहीं लिए तो ये चीज़े देखने के बाद पॉलिसी ले लीजिए और ले रखी है तो इन चीज़ों को ध्यान रखे इन चीज़ों को दुबार ही चेक करवा लीजीगा दोस्तों दोस्तों कई बार सारी हीज़े तो प्रॉपर होती है हमारे पास में डॉकुमेंटेशन होती है, टाइम पे प्रीमियम भरा हुआ होता है नॉमनी का नाम लिखा होता है, फैमिली को बताया हुआ होता है लेकिन बलती ये हो जाती है कि जब हम अपने परिवार के की सदस्य को खो देते हैं तब उस समय हम एक अलगी emotional feelings के साथ जुड़े होते हैं हमारे अंदर जो गम है, उसे बाहर भी नहीं आ पाते हैं लेकिन दोस्तों दिल पे पत्थर रखे आपको claim करने जाना है insurance company के पास में क्योंकि इसका जो समय होता है minimum 30 से 60 दिन का, कुछ company 30 दिन का time देती हैं claim करने कुछ company 30 दिन का time देती हैं, जो company समस्ती emotions को, वो 30 दिन का time भी दे देती हैं ये चीज़ आप ध्यान रखेगा कि समय pay claim करने जाना है, right अब बात करते हैं साथवे reason के बारे में, जो important reason हो सकता है rejection का company ने आपको policy issue कर दी है, अब company आपको phone करके बोलती है, sir आप अपना medical करा लीजिए अब आप medical कराते हैं, तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि actual में आपको पता चल जागा और आपके साथ कोई health challenge है या नहीं है, तो वो company की file में भी add हो जाएगा season के वारे में क्यों reject होता है हमारा term insurance का claim, यहां पर हम policy के जो terms and conditions हैं, उनको धंग से नहीं पड़ते हैं, हमें एक एक detail को धंग से पढ़ना है, अगर ये गलती हमने कर दी, तो company को फिर से बहाना मिल जाएगा हमारा claim reject करने का, मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि सारे claim reject हो जाते लीजिएगा, पता चला आप सुतरे मेरे पास तो एक करोड का term insurance है, बट आपने उसके terms and condition पे ध्यान नहीं दिया है, कई बार ऐसा भी terms and condition होता है कि आप जैसे नौइडा जैसे area में रहते हैं, बट आप फॉरन में आपके साथ कोई दुरगटना होगा यह तो claim मिलता है या पालिसी होल्डर के साथ में, तो भी term insurance का claim नहीं मिलेगा, reason number 10, अगर आपको shock है adventure करने का, risk लेने का, ऐसी activity करने का, जो जो शीली लोग करते हैं, racing, biking, tracking, paddle gliding, ऐसी स्थिती में अगर policy holder के साथ कोई दुरगटना होती है, तो भी insurance का claim नहीं दिया जाता है, अगर आप इन ची दुस्तो 11 reason के बात करें, जिसकी वज़े से rejection आते हैं, वो ये है कि अगर delivery के time पे किसी महीला के साथ दुरगटना हो जाती है, वो इस दुनिया में नहीं रहती है, तो भी term insurance का claim नहीं दिया जाता है, ये वाला जो reason है, women's के लिए है सिर्फ, क्योंकि वो ही child को birth देती है, त तो अगर delivery के time पे उनके दुरगटना होती है, तो claim नहीं दिया जाता है, reason number 12 में आता है, natural disaster की वज़े से कोई cyclone, earth collect, flood की वज़े से अगर कोई दुरगटना होती है, policy order के साथ में, तो rejection आ जाता है, term insurance का claim नहीं दिया जाता है, ये भी आप अपने policy wording से पढ़ लीजिए, अगर nominee ही अपने policy holder का murder कर दे, अगर किसी कारवाही में ये पता चलता है, कि policy holder का murder हुआ है, और वो murder उनके nominee नहीं किया है, तो भी term insurance का claim नहीं मिलेगा, reject हो जाएगा, हाँ, कारवाही करने के बाद में ये पता चलता है, कि nominee का इसमें कोई लेना देना नहीं था, तो मिल सकत है, बट ये एक point है, ध्यान रखेगा इसको, last point जो मैं ढूंड के लाया हूँ, आप लिए वो ये है कि suicide, policy holder policy लेने के बाद suicide कर लेते हैं, तो उनके परिवार को कोई claim नहीं मिलता है, एक पैसा नहीं दिया जाता है, अगर एक साल बाद ऐसी स्तिती आती है, एक साल हो जाते policy उसके बाद होती है, तो कई companies कहती हैं कि वो insurance claim दे देगी, बट ये एक ये reason जिसको की बिलकुर रद कर देना चाहिए, मैं reason 14 number reason की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, एक साल बाद अगर कोई suicide करता है तो, तो ये जो suicide वाला एक साल का term है, इसको तो बिलकुर प्रद कर देना चाहिए, क्योंकि suicide तो नहीं करना चाहिए, तो दोस्तो आज हमने 14 reasons के बारे में बात करी है, क्यों term insurance reject हो जाता है, दोस्तो बड़ी मुश्किल से हम पैसे कमाते हैं और term insurance plan लेते हैं, तो ध्यान ये रखना है कि जो term insurance वैसे तो देखो normally मिलता भी नहीं है, ह अगर आप businessman है, तो आपका 10 लग का ITR है, तो आपको 1 रोड का term insurance मिल सकता है दोस्तो, तो ये ITR बड़ी चीज है आपके term insurance plan को लेने के लिए, बट उन लोग को क्या जिनकी ITR ही नहीं है, जो एक middle class category और low class category के लोग है, क्या उनको term insurance नहीं मिलना चाहिए, बिलकुल मिलना च दो, दोस्तो, LIC का term insurance plan है, जिसके अंदर आप 10 लाग का sum insurance बहुत ही कम दाम में ले सकते हैं, उदर आपको ITR की जिंजट नहीं पड़ेगी, private companies के जो premiums हैं, वो भी high होते हैं, आप endowment plan लेलो, ulip plan लेलो, या फिर saving plan लेलो, हम बात करें LIC के, LIC के जितने भी premium होंगे term insurance के, वो कम होंगे, और 10 लाग रुपी का sum measured, आपको term insurance मिल जाएगा, term insurance के बारे में मैं एक चीज़ और बताएगा, term insurance एक ऐसा पैसा होता है, भरना होता है, policy की अंदर एक उमर तक, यानि कि 65 साल या 70 साल भी कोई company देती है, इस दौरन policy holder जहां को दुरगटना होती है, तो परि process के लिए क्या-क्या documentation लगते हैं, तो दोस्तों वो भी आप note कर लिजी का, सबसे पहले तो जो policy का bond paper हुआ, वो आपको लेकर रखना है अपने पास में, policy holder का जो भी ID proof होगा, वो सारे लेके रखने हैं, नौमनी की जो details है, वो सारी लेके रखनी हैं, और अगर आपके रेसि लेकर जाने हैं, और death certificate आपको साथ में लेकर जाना है, जरूरत होगी तो post-mortem report भी आपको लेके जानी पड़ेगी, वहाँ पर आपको नौमनी की भी ID proof of bank details सारी लेके जानी पड़ेगी, और एक और चीज़ अगर जरूरत पड़ेगी, तो insurance company आप से FIR की copy भी मांग सकती ह है, reason यह जगता है कि किस वज़े से policy holding साथ दुरगटना हुई है, तो यह सारे documents आपको जमा कराने पढ़ सकते हैं, वैसे 30 दिन का time होता है कि claim मिल जाता है, बड़ अगर company को लगता है या फिर investigate कर रही है किसी और चीज़ के बारे में, तो वो आपसे और documents की भी demand कर सकती हैं दोस्तों, दोस्तों I hope मैंने सारी चीज़े इसके अंदर cover कर दी होगी, अगर कोछ छूड़ गया तो मुझे comment box में जरूर बताइएगा, और के लावा भी कोई point है, का reason है, जिसकी वज़े से term insurance claim reject हो जाता है, तो दोस्तों आप वो मुझे comment box में जरूर बताइएगा, मिलते है नेक्स वीडियो में